पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की जो वैल्यू अर्थ के सरफेस पे होती है वो होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और जैसे जैसे हम सरफेस से हाइट पर चलते हैं तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू डिक्रीज होती रहती है। आज हम ये देखेंगे कि अगर हम अर्थ के अंदर किसी डेप्थ पर जाएँ तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू कैसे चेंज करेगी। तो आप यहाँ ध्यान से देखिए, हमारे टॉपिक का नाम है वेरिएशन ऑफ जी यानी कि acceleration due to gravity with depth. आप पहले इस डायग्राम को थोड़ा सा ध्यान से समझें। ये जो आपको बड़े वाला स्फीयर नजर आ रहा है जिसके लिए पॉइंट ए एक सरफेस पॉइंट का काम कर रहा है, ये बड़ा स्फीयर आप मान लीजिए अर्थ है और ओ जो है इसका सेंटर है, और ओ से लेकर के पॉइंट ए तक का ये जो डिस्टेंस आर है ये हमारे अर्थ की रेडियस है। और क्योंकि पॉइंट ए आपकी अर्थ के लिए एक सरफेस पॉइंट है तो यहाँ पर मैं मान लेता हूँ कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू कितनी है, स्मॉल जी के बराबर है। उसके बाद क्या हुआ, हमने अब हाइट पर ऊपर नहीं जाना बल्कि डेप्थ पर अर्थ के अंदर की तरफ आना है। तो मान लीजिए मैं पॉइंट ए से लेकर के अर्थ के अंदर चलते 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 पॉइंट बी पर पहुँच गया, और मान लीजिए ए से लेकर के बी तक की जो डेप्थ है वो है डी। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो पॉइंट बी पर हमें अभी नहीं पता कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू सेम होगी कि कुछ डिफरेंट होगी, तो इसीलिए मैंने मान लिया कि पॉइंट बी जो कि डी डेप्थ पर अर्थ के अंदर लाई करता है, मान लीजिए वहाँ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू है जी डैश, और यही जी डैश हमने निकालनी है कि ये जी के बराबर होगी कि जी से छोटी होगी या फिर जी से बड़ी होगी। और एक चीज आप और ध्यान से देखिएगा, जिस तरह से मैंने पॉइंट ए को इस बड़े वाले स्फीयर का सरफेस पॉइंट कहा था, तो पॉइंट बी को मैं इस छोटे वाले स्फीयर का सरफेस पॉइंट बोल सकता हूँ। आप ध्यान से देखिएगा, जितना नीचे आप ए से लेकर के बी तक आ चुके हैं तो वही डिस्टेंस अगर आप रेडियस में से घटा देंगे तो आपको ऐसा नहीं लगता कि ये जो छोटा स्फीयर है ये आर माइनस डी रेडियस का है, क्योंकि यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस आर है और डी डेप्थ आप नीचे आ चुके हैं, तो ओ से लेकर के बी तक का डिस्टेंस या ओ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस बेसिकली रेडियस का ही काम करेगा इस छोटे स्फीयर के लिए, और वो रेडियस कितनी है, आर माइनस डी के बराबर है। तो इसीलिए बड़े स्फीयर के लिए अगर ए सरफेस पॉइंट था तो छोटे स्फीयर के लिए बी क्या होगा, सरफेस पॉइंट होगा, where value of acceleration due to gravity is to be डिटरमाइंड। तो देखिए पॉइंट ए के लिए यानी कि सरफेस ऑफ अर्थ पर जो g की वैल्यू होती है वो इस फॉर्मूले से हम निकाल सकते हैं। ये फॉर्मूला हम पहले पढ़ चुके हैं, इसको हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर वन का। और देखिए अगर हम अर्थ को एक यूनिफॉर्म डेंसिटी रो का स्फीयर माने तो मैं इस मास को डेंसिटी की फॉर्म में लिख सकता हूं। देखिए आप ध्यान से देखिएगा इस चीज को, यहां पर जो m है वो है अर्थ का मास, ठीक है। तो अगर मैं ये मान के चल लूं कि अर्थ एक होमोजीनियस स्फीयर है और उसकी यूनिफॉर्म डेंसिटी है और वो डेंसिटी रो है, तो आप जैसा कि जानते हैं डेंसिटी होती है मास बाय वॉल्यूम। तो क्योंकि ये अर्थ की डेंसिटी है तो मास भी अर्थ का होगा और वॉल्यूम भी किसकी होगी, अर्थ की। तो डेंसिटी की जगह रो लिखा, मास की जगह कैपिटल एम लिखा और वॉल्यूम क्योंकि अर्थ स्फीयर है तो आपने स्फीयर की वॉल्यूम का फॉर्मूला लगा दिया four by three pi r cube. यहां पर आर अर्थ की क्या है, रेडियस। तो इस फॉर्मूले से आप देखिए अगर मैं एम की वैल्यू निकालूं तो एम की वैल्यू मेरे पास ये आ जाएगी जिसको मैं इक्वेशन नंबर दो बोल रहा हूं। तो मैंने क्या किया, यहां पर इक्वेशन वन में जो अर्थ का मास है ये भी तो अर्थ का ही मास है, बस इस अर्थ के मास को मैंने रेडियस और अर्थ की डेंसिटी के तौर पर लिख लिया। हालांकि हमने ये चीज मानी है कि अर्थ जो है वो एक होमोजीनियस स्फीयर है यूनिफॉर्म डेंसिटी का। हालांकि देखा जाए तो यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर अर्थ का है नहीं, कहीं-कहीं अर्थ आपको अंदर से मोल्टन स्टेट में जो है वो, अ, नजर आएगी, कहीं-कहीं पर वो सॉलिड है, उसके अंदर चट्टाने हैं, कहीं-कहीं पर मिट्टी की परत भी है। लेकिन इस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए हमने मान लिया कि अर्थ एक यूनिफॉर्म डेंसिटी का होमोजीनियस स्फीयर है। ये बात आपको समझ आ गई होगी। तो अब आप इस इक्वेशन दो से m की वैल्यू इक्वेशन वन में पुट कर दें और अगर आप ऐसा करेंगे तो हमारे पास इस स्मॉल g की वैल्यू ये आ जाएगी जिसको मैंने लिखा है इक्वेशन नंबर तीन। तो अभी तक की जो पूरी कहानी है वो आपको समझ में आ गई होगी कि हमने क्या किया है, पूरी की पूरी अर्थ का जो ये सरफेस पॉइंट है ए, यहां पर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू हमने g मानी है, उस g को हमने सिर्फ इस फॉर्म के अंदर हम ले आए हैं। यानी कि यहां जो अर्थ का मास था उस अर्थ के मास को अर्थ की डेंसिटी और रेडियस की टर्म्स में निकाल के यहां रखा और इसीलिए हमारे पास at surface of earth acceleration due to gravity का ये फॉर्मूला आ गया जिसको हमने बोला है इक्वेशन नंबर थ्री। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए आप ये भी कह सकते हैं कि ये जो g है ये पॉइंट ए पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू है। तो एक बात आप ध्यान से देखिए, जब आप पॉइंट ए की बात करते हैं तो यहां पर आर आया हुआ है। आर का मतलब है आपका ओ से लेकर के ए तक का डिस्टेंस, या कह लीजिए कि अर्थ की रेडियस। लेकिन आप ध्यान से देखिए, जब आप पॉइंट बी की बात करेंगे तो पॉइंट बी आप देखिए ए से डी डेप्थ अंदर की तरफ है, और पॉइंट बी से जो ये एक छोटा इमेजिनरी स्फीयर हमने पास होता हुआ माना है, ठीक है, इस छोटे स्फीयर के लिए तो पॉइंट बी किसका काम करेगा, सरफेस वाले पॉइंट का काम करेगा कि नहीं करेगा। और आप देखिएगा पॉइंट ए के लिए जैसे रेडियस आर थी, तो क्या पॉइंट बी के लिए इस छोटे स्फीयर की रेडियस आर रहेगी? नहीं, वो कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी आर माइनस डी। ये चीज मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि मैं बिल्कुल आसान तरीके से अब पॉइंट बी के ऊपर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू जो है वो निकाल सकूं। जैसे कि पॉइंट ए पर हमने मानी थी वैल्यू g, तो पॉइंट बी पर हमने मान ली वो वैल्यू जी डैश या फिर जी प्राइम। तो देखिएगा पॉइंट बी पर अगर आप एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू निकालेंगे तो उसको मैंने लिख दिया है जी बी, या आप उसको लिख सकते हैं जी डैश। तो वो चीज किसके बराबर आएगी, देखिए ऊपर वाली इक्वेशन थ्री का ही हम यूज करते हैं। फोर बाई थ्री की जगह फोर बाई थ्री है, पाई की जगह पाई है, जी की जगह जी है, रो की जगह रो है। सिर्फ आप ये देखिएगा कि आर की जगह यहां पर क्या है, आर माइनस डी है। और ये चीज आपके लिए याद रखनी भी बड़ी आसान रहेगी कि आप सिंपल अपने दिमाग के अंदर ये चीज रख सकते हैं कि हमने जो है उस पॉइंट से पास करते हुए स्फीयर की रेडियस लेनी है जिस पॉइंट पर हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी निकालना चाहते हैं। जैसे आप ये देखिए पॉइंट ए की जब मैं बात करता था तो ये बड़े वाला जो स्फीयर था इसकी रेडियस आर थी, तो इसीलिए यहां पर आर आ गया। लेकिन जब आप पॉइंट बी पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो उससे होता हुआ तो ये छोटा स्फीयर पास कर रहा है ना, और इस छोटे स्फीयर की रेडियस कितनी है, आर माइनस डी, तो सिंपली आर की जगह आपने यहां पर क्या पुट कर दिया, आर माइनस डी पुट कर दिया। और यहां पर मैंने वैसे लिखा है कि when body is taken to the d depth below earth, that is at point B, then the mass of the sphere of radius r minus d will only be effective. यानी कि जब आप किसी बॉडी को ए से बी पर लेके जाते हैं तो उस बॉडी के लिए इस बड़े स्फीयर का जो मास है वो इफेक्टिव कंसिडर नहीं किया जाएगा, बल्कि इस छोटे स्फीयर का जो मास है वो ही इफेक्टिव कंसिडर किया जाएगा। क्यों? क्योंकि पॉइंट बी पर जो ऑब्जेक्ट है उसके लिए बाहर वाले मास का कोई भी मतलब नहीं होगा।
ये चीज़ अगर आपको ना समझ में आई है तो मैंने आपको सिंपल पहले वाला तरीका बता दिया है कि आप ये देख लीजिए कि ए में से जो सफियर पास हो रहा है ये उसकी रेडियस है और बी में से जो सफियर पास हो रहा है यहाँ पर आप उसकी रेडियस रख दीजिए। तो कुल मिलाकर के पॉइंट ए पर यानी कि सरफेस पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू इतनी होगी और पॉइंट बी पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू इतनी होगी। तो जब आप इक्वेशन तीन और इक्वेशन चार को आपस में डिवाइड करेंगे तो आपको कुल मिलाकर के मिल जाएगी ये चीज़। और जब हम इस चीज़ को ऊपर नीचे एक बार रिवर्स करेंगे तो आपको मिल जाएगी ये चीज़। और आप ये देखिए, ये जी तो आ जाएगा इस तरफ और आर बाय आर हो जाएगा वन और उसके बाद आपका डी बाय आर यहाँ बच जाएगा। तो कुल मिलाकर के हमें ये इक्वेशन मिल जाएगी कि G prime is equal to G into one minus D upon R. यानी आप ये कह सकते हैं कि जी इंटू वन तो हो जाएगा जी, और फिर आप ये देखिएगा जब जी इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो आप ये देख पाएंगे कि जी प्राइम की वैल्यू जी से क्या होगी, कम होगी। तो इसका ये मतलब हुआ कि जब भी किसी बॉडी को हम, अ, डेप्थ पर लेकर के जाते हैं तो वहाँ जिस पॉइंट पर हम उसको रखते हैं वहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू सरफेस के मुकाबले कैसी होती है, कम होती है। और अगर आपसे पूछा जाए कि बॉडी को हम सरफेस से ले जा कर के नीचे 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 बिल्कुल अर्थ के सेंटर पर रख देते हैं तो उस वक्त तो डी किसके बराबर हो जाएगी, आर के बराबर, क्योंकि जब आप सरफेस से बिल्कुल नीचे की तरफ सेंटर पे आ जाओगे तो बेसिकली आप ये कह सकते हो कि आपकी जो नीचे की तरफ डेप्थ है वो रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर हो गई। और जब डी और आर आपस में बराबर हो जाएंगे तो इनका रेशो हो जाएगा वन, वन माइनस वन हो जाएगी जीरो, जीरो इंटू जी हो जाएगा जीरो। इसका मतलब है कि जी प्राइम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। तो आप ये कह सकते हैं कि at the centre of the earth acceleration due to gravity की वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी। और अगर आप वहां पर कोई एम मास का ऑब्जेक्ट रख भी देंगे तो क्योंकि वहां पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू जीरो है तो उस ऑब्जेक्ट का वेट जो कि एम जी होगा वो भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस पूरे टॉपिक में आज हमने ये देखा कि अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को सरफेस पर रखने के बाद नीचे की तरफ ले आते हैं तो डेप्थ के साथ साथ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की जो वैल्यू है वो भी क्या करती है, डिक्रीज करती है। तो अब हम एक चीज समराइज कर सकते हैं कि जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू है वो at the surface of earth maximum होती है। आप सरफेस से नीचे आए या ऊपर जाएं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। और आप ये ध्यान से देखिएगा, आज के इस पूरे टॉपिक में केवल दो ही बातें ध्यान रखने लायक हैं और वहीं से हम जो है इक्वेशन डिराइव करके और इस रिजल्ट पर आ सकते हैं। ये डी क्या है? ये डी है वो डेप्थ जिस डेप्थ पर आप एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू देखना चाह रहे हैं सरफेस के मुकाबले। देखिए हमने किया क्या था, एक बार फिर से आप समराइज कर लीजिए इसको। हमने पॉइंट ए के ऊपर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की जो वैल्यू थी वो निकाल ली थी फॉर्मूले से, और फिर उसको हमने जस्ट क्या किया था, मास को डेंसिटी और रेडियस की टर्म्स में लिख करके यहां पुट कर दिया था, जिसके बाद हमारे पास ये इक्वेशन जो थी आ गई थी। और आप ये देखिएगा यहां पर क्योंकि आर आया हुआ है तो इसका मतलब है ए के अंदर से पास होने वाले स्फीयर की रेडियस, जबकि पॉइंट बी के अंदर से जो पास होने वाला स्फीयर है उसकी रेडियस क्योंकि आर माइनस डी हो जाएगी, तो आर को सिंपली आर माइनस डी से आप रिप्लेस कर दीजिए। उसके बाद ये वाली जो सरफेस की इक्वेशन है और ये वाली जो आपकी डी डेप्थ की इक्वेशन है, इनसे जस्ट आपने मैथमेटिक्स करना है और इस रिजल्ट पर आप आ जाएंगे।